हेलो दोस्तों, मैं उपेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल यूके ट्यूटोरियल में। आज हम लोग जानेंगे जेएसएससी इंटरमीडिएट स्तर प्रतियोगिता परीक्षा में झारखंड से संबंधित पूछे गए प्रश्नों को। ये सभी प्रश्न झारखंड से संबंधित हैं दोस्तों और सभी एग्जाम में पूछे गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। पहला प्रश्न है कि ब्रांड नाम मोमेंटम झारखंड के साथ ग्लोबल इन्वेस्ट समिट 2017 कहाँ हुआ था? तो मोमेंटम झारखंड पता होगा दोस्तों कि रांची में सबमिट हुआ था। किसके शासनकाल में हुआ था? तो जब रघुवर दास यहाँ के सीएम थे तब सबमिट किया गया था। एक प्रश्न यहाँ से पूछा जाता है कि मोमेंटम झारखंड का प्रतीक चिन्ह क्या था? तो मोमेंटम झारखंड का प्रतीक चिन्ह था उड़ता हुआ हाथी। और ये पूछा जाता है कहाँ सबमिट किया गया था? तो इसके लिए विशेष रूप से खेल गाँव को सजाया गया था और यहीं पर इसका आयोजन हुआ था। अगला प्रश्न है अडानी पावर कंपनी झारखंड अपनी बिजली संयंत्र में 1600 मेगावाट बिजली की आपूर्ति किस देश को करेगी? तो 1600 मेगावाट बिजली आपूर्ति की बात अगर बात करें दोस्तों तो बांग्लादेश के साथ समझौता हुआ है, जिसमें बांग्लादेश को 25 साल तक बिजली देने की बात कही गई है। अगला प्रश्न है कि झारखंड के पूर्व में कौन सा राज्य है? तो झारखंड में पूर्व में हो जाएगा आपका पश्चिम बंगाल। यहाँ पर इसका आंसर सी हो जाएगा। अगर देखें दोस्तों तो चारों ऑप्शन को हम लोग देख लेते हैं। आपको पता होगा कि नॉर्थ में कौन सा राज्य है, साउथ में कौन सा है, ईस्ट में और वेस्ट में। तो अगर ईस्ट पूछेगा तो यहाँ पर आप देखिएगा झारखंड के ईस्ट में आपका हो जाएगा पश्चिम बंगाल है। वहीं नॉर्थ में बात करें तो आपका इधर है बिहार, क्योंकि बिहार से ही अलग होकर झारखंड बना है। साउथ में बात करेंगे तो साउथ में आपका कौन सा राज्य हो जाएगा? तो आपका हो जाएगा उड़ीसा। और यहाँ पर देखें वेस्ट में अगर बात करें दोस्तों तो वेस्ट में आपका हो जाएगा जिला, अरे राज्य हो जाएगा आपका छत्तीसगढ़। और छत्तीसगढ़ में अगर देखें तो एक यहाँ पर आपका आएगा जो गढ़वा जिला है, यानी कि उत्तर और पश्चिम में, उत्तर पश्चिम में एक जिला आपका दिखाई देगा यहाँ पर गढ़वा। और गढ़वा जो जिला है वो यूपी से लगता है, यानी कि उत्तर प्रदेश से। तो उत्तर प्रदेश को स्पर्श करने वाला मात्र एक जिला कौन सा है? तो आपका हो जाएगा गढ़वा जिला। इसको भी ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न है कि खाली स्थान वह राज्य है जिसे कर्क रेखा गुजरती है। तो आपको ऑप्शन में यहाँ दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पर झारखंड राज्य है जहाँ से कर्क रेखा होकर के गुजरती है। ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि कौन सा ऐसा राज्य है जिसकी राजधानी कर्क रेखा में है या कर्क रेखा से गुजरती है। तो देखिए राजधानी हो जाएगा आपका झारखंड की राजधानी रांची। रांची की जगह देखिए दोस्तों तो कांके के आसपास से कर्क रेखा गुजरती है। ऐसे मध्य प्रदेश का भी जो राजधानी है भोपाल, वहाँ से भी कर्क रेखा गुजरती है, लेकिन कर्क रेखा वहाँ से देखें तो थोड़े दक्षिण से गुजरती है, इसलिए वो सटीक आंसर नहीं होता है। आपका सटीक आंसर हो जाएगा झारखंड। और यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो कर्क रेखा आठ राज्यों से गुजरती है। अगर आठों का नाम आपको याद रहना चाहिए। एक तो हो गया आपका यहाँ पर देखें तो हो गया गुजरात, और गुजरात के देखें तो ऊपर में हो जाएगा आपका, तो आप याद रख सकते हैं गुजरात।
राजस्थान, राजस्थान के बाद एमपी, एमपी के बाद अगर देखें तो आपका हो जाएगा छत्तीसगढ़, झारखंड, इसके बाद पश्चिम बंगाल। ये तो होगा। इसके बाद उधर में अगर चले जाएं नॉर्थ ईस्ट में तो वहाँ पर दो राज्य त्रिपुरा और मिजोरम यहाँ से गुजरती हैं। अगला प्रश्न है कि कुड़ुख भाषा के बारे में निम्नलिखित पर विचार करें। तो कुड़ुख भाषा के यहाँ पर देखें तो जो तीन ऑप्शन दिए हैं उसमें से विचार करना है कि कौन सा सही है और कौन सा गलत है। तो चलिए ऑप्शन को देखते हैं। झारखंड के कुड़ुख को एक भाषा के रूप में मान्यता दी है और छात्र अपने स्कूली के अंतिम परीक्षा इस लिपि में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर बिल्कुल सही है। कुड़ुख लिपि को तोलोंग सिकी कहा जाता है, ये भी सही है। कुड़ुख द्रविड़ परिवार की एक जनजातीय भाषा है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों तो उपरोक्त सभी कथन सही दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ पर इसका आंसर डी हो जाएगा। और इस ऑप्शन में भी विशेष रूप से याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है कि कुड़ुख जो है किस परिवार की जनजातीय भाषा है, तो आपको यहाँ रखना द्रविड़ परिवार की भाषा है। अगला प्रश्न है कि रणजी ट्रॉफी 2016 मैच में झारखंड के किस झारखंड के लिए निम्नलिखित में से किसने दोहरा शतक लगाया था? तो झारखंड के लिए ईशान किशन ने दोहरा शतक लगाया था 2016 में। करंट अफेयर से प्रश्न है, याद नहीं भी रहेंगे तो चलेगा, लेकिन एक बेस पता चल जाता है दोस्तों प्रश्न से कि यहाँ से एग्जाम में प्रश्न पूछे जा रहे हैं। अगला प्रश्न है कि इंडियन एक्सप्लोसिव लिमिटेड यानी आईईएल झारखंड में कहाँ स्थित है? तो एक्सप्लोसिव फैक्ट्री की बात करें तो यह जगह आपका गोमिया में। जैसे भी प्रश्न पूछा जाता है कि बारूद की फैक्ट्री झारखंड में कहाँ है तो गोमिया में आपको याद होना चाहिए। अगला प्रश्न है कि 2016 में निम्नलिखित में से किसे पद्मश्री से सम्मानित किया गया? तो 2016 में सिमोन उरांव जी को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। यहाँ पर अगर देखें तो इसको वाटरमैन ऑफ झारखंड भी कहा जाता है। अगर प्रश्न बनेगा तो इसको भी याद रखिएगा, वाटरमैन ऑफ झारखंड। ये अगर देखें दोस्तों तो जो सिमोन उरांव जी है ये अपने जो गांव एरिया है उस वहाँ पर देखें तो अपने प्रकृति के सुरक्षा के लिए बहुत सारे तालाब बनवाए, साथ में उन्होंने पर्यावरण के संरक्षण के लिए पेड़ काटने से लोगों को बताए। ये देखिए तो गांव के जो पढ़ा राजा होते हैं तो ये पढ़ा राजा भी रहे हैं, क्योंकि इसका एक बार इंटरव्यू देख रहा था फेसबुक में, इसके जीवनी के बारे में बता रहे थे खुद से, तो बता रहे थे उस समय कि ये पढ़ा राजा भी रह चुके हैं, यानी पढ़ा राजा भी फिलहाल में जो जनजाति हम पढ़ाए थे उसमें जनजातीय शासन व्यवस्था में पढ़ा राजा का भी प्रावधान है। तो ये पढ़ा राजा भी हैं और अपने प्रकृति के लिए बहुत सारे योगदान दिए हैं, पेड़ पौधे तालाब वगैरह बहुत सारे लगवाए हैं, इसके लिए सरकार इसको इस बार पद्मश्री 2016 में सम्मानित मिला है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य का लोक नृत्य कर्मा है?
तो लोक नृत्य कर्मा में अगर देखें तो आपका हो जाएगा झारखंड, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश। ये तीनों राज्य में देखिए तो जनजाति यहाँ पर हैं और जनजातियाँ अधिक होने के चलते यहाँ पर कर्मा पर्व भी लोक नृत्य के रूप में मनाया जाता है, यानी बहुत ज़्यादा कर्मा का वर्चस्व देखने को यहाँ पर मिलता है। और जो कर्मा पर्व है आप लोगों को पता होगा कि भाई बहन से संबंधित त्यौहार है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से झारखंड का कौन सा जिला बिहार की सीमा से नहीं मिलता है? तो यहाँ पर ऑप्शन में देखिए तो खूंटी जो जिला है और पश्चिमी सिंहभूम में दोनों बिहार को स्पर्श नहीं करता, बाकी देवघर और कोडरमा जो है वो बिहार को स्पर्श करने वाले जिले हैं। तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। जो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है पश्चिमी सिंहभूम, ये जो जिला है ये उड़ीसा राज्य को टच करती है। और खूंटी की बात करें दोस्तों तो खूंटी है तो खूंटी को आप साथ में नाम याद रखिएगा कि खूंटी और लोहरदगा दो ऐसे जिले हैं जो किसी भी राज्य को स्पर्श नहीं करते, ये पूरे से लोकेड हैं। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा कि झारखंड के दो जिले खूंटी और लोहरदगा जो किसी भी राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करती है। अगला प्रश्न है कि 2016 में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पहली बार रणजी ट्रॉफी में सेमीफाइनल में प्रविष्ट हुआ था? तो ये कौन सा राज्य हो जाएगा दोस्तों? तो झारखंड जो हो जाएगा ये 2016 में सेमी ट्रॉफी में फाइनल में गया था, रणजी ट्रॉफी के सेमीफाइनल में प्रविष्ट हुआ था। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2017 में सी I S F पूर्वी क्षेत्र का मुख्यालय का उद्घाटन और सी I F आदिवासी परिसर का शिलान्यास झारखंड में किसने किया था? तो झारखंड में इसका शिलान्यास किसने किया था? तो उसमें देखें तो राजनाथ सिंह जो थे वो गृह मंत्री थे और इन्हीं के द्वारा इन शिलान्यास किया गया था। तो इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका बी राइट हो जाएगा। और बताइएगा दोस्तों कि सी I F पूर्वी क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ है, आप कमेंट करके बताइएगा कि सभी को पता होना चाहिए। अगला प्रश्न है कि झारखंड को स्थानीय स्तर पर इसके समृद्ध खनिज और वन संसाधनों के लिए खाली स्थान के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पर देखिए तो इसको किस नाम से जाना जाता है? तो वनांचल के नाम से जाना जाता है, खनिज और वन संसाधनों की बहुलता के चलते। अगला प्रश्न है कि अंग्रेज के विरुद्ध 1831 के विद्रोह में निम्नलिखित में से कौन से छोटा नागपुर के कबीलों ने भाग लिया था? तो आपको पता होगा कि हो विद्रोह के बाद कोल विद्रोह हुआ था और कोल विद्रोह में किसने भाग लिया था? हो और मुंडा लोगों ने भाग लिया था। तो यहाँ पर इसका आंसर ए राइट हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन उलगुलान विद्रोह से जुड़ा है? तो उलगुलान विद्रोह से आपको पता होगा कि बिरसा मुंडा जी जुड़े हुए हैं। और यहाँ पर देखिए सिंधु और कान्हू जो दिखाई दे रहा है तो ये दोनों भाई किससे जुड़े हुए हैं? तो संथाल विद्रोह जो अठारह सौ पचपन छप्पन में हुआ था उससे दोनों भाई का संबंध है। तो इस तरह से याद रख सकते हैं बिरसा मुंडा का संबंध उलगुलान विद्रोह से है। ये उलगुलान विद्रोह पाँच सालों तक चला था, अठारह सौ पंचानवे से उन्नीस सौ ईस्वी तक। उन्नीस सौ ईस्वी में रांची के जेल में इनकी मृत्यु हो जाती है। बिरसा मुंडा को कहा जाता है खसरे के कारण मृत्यु हुआ था और उसके बाद ये विद्रोह समाप्त हो जाता है। अगला प्रश्न है कि अल्बर्ट एक्का को मरणोपरांत किस गैलेंट्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो अल्बर्ट एक्का को पता होगा कि ये भारत पाक युद्ध और भारत चीन युद्ध दोनों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाए थे और इनको देखें तो सेना का सबसे सर्वोच्च सम्मान परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था। अल्बर्ट एक्का कहाँ के थे दोस्तों? तो गुमला जिला के थे। ये भी प्रश्न को ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न है कि झारखंड में निम्न में से किस स्थान पर लौह अयस्क खदान स्थित है? तो लौह अयस्क के लिए आपको पता होगा, बताने की जरूरत नहीं है कि लौह अयस्क में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है नावामुंडी के खान वगैरह सबसे ज़्यादा नाम आता है। और यहाँ पर अगर जिला की बात आ रहा है दोस्तों तो आपका हो जाएगा सिंहभूम जिला। अगला प्रश्न है कि झारखंड के किस जिले में टैगोर पहाड़ी स्थित है? तो टैगोर पहाड़ी कहाँ स्थित है? रांची में स्थित है, जो मोराबादी के बगल में है और जिसका संबंध जो है टैगोर जी से बताया जाता है। ऐसा कहा जाता है टैगोर जी यहाँ से बैठ करके अनेक रचनाएं लिखी थे, इसलिए इसका नाम भी टैगोर जी इस नाम पर रख दिया गया है। अगला प्रश्न है कि झारखंड के प्रथम मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किसने किया, जिससे दो जिससे छः हजार व्यक्तियों को रोजगार मिलने की संभावना थी? तो किसके द्वारा किया गया दोस्तों उद्घाटन? तो हरमीत कौर बादल के द्वारा किया गया था। और इस समय कौन थे दोस्तों? तो रघुवर दास मुख्यमंत्री थे। अगला प्रश्न है कि ओ एन सी जी द्वारा शुरू किया गया पहला मीथेन गैस कुआं झारखंड खाली स्थान में स्थित है। तो पहला कुआं जो शुरुआत खुदाई की बात कहा गया तो कहाँ हुआ था? तो पर्वतपुर में। तो यहाँ पर इसका आंसर बी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि झारखंड की एक प्राचीन सांस्कृतिक विरासत निम्नलिखित में से कौन सी है? तो यहाँ पर देखिए तो प्राकृतिक विरासत, सांस्कृतिक विरासत बोला जाता है दोस्तों छऊ नृत्य को। छऊ नृत्य के तीन शैलियाँ प्रचलित है, आपको पता होना चाहिए, जो झारखंड में सरायकेला शैली प्रचलित है। अगला प्रश्न है कि जोबा मुर्मू द्वारा लिखित ओलोन बाहा नामक पुस्तक किस प्रकार का संग्रह है? तो ओलोन बोहा कहा जाता है दोस्तों कि ब्राह्मी संग्रह है। तो यहाँ पर इसका आंसर ए हो जाएगा, जिसमें कथाओं को संग्रह किया गया है। अगला प्रश्न है कि ओलोन बाहा किताब जोबा मुर्मू को कौन सा संग्रह है?
तो यहाँ पर देखें तो आपको पता होगा कि ये लघु कथाओं का संग्रह है। अगला प्रश्न है कि मुंडा बगावत किस प्रकार का आंदोलन है? तो मुंडा बगावत कहा जाता है दोस्तों कि एक सामाजिक सुधार आंदोलन था। तो यहाँ पर इसका आंसर ए हो जाएगा। यहाँ पर विशेष रूप से अगर ऑप्शन के अनुसार ए बिल्कुल सही बैठ रहा है कि सामाजिक सुधार आंदोलन था। बाकी अगर देखें तो आंदोलन के तो अनेक रूप होते हैं क्योंकि उसमें धार्मिक सुधार में आंदोलन देखने को मिलता है, लेकिन सबसे ज़्यादा प्रभावित था सामाजिक सुधार आंदोलन। अगला प्रश्न है कि झारखंड के किस प्रख्यात व्यक्ति को अप्रैल 2015 में फ्रांस के सर्वोत्तम सिविलियन पुरस्कार officer of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया था? तो हो जाएगा आपका आंसर यशवंत सिन्हा। यहाँ पर इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि झारखंड में तिलैया अल्ट्रा मेगा पावर परियोजना की अनुमानित क्षमता क्या है? तो तिलैया अल्ट्रा मेगा पावर परियोजना की अनुमानित क्षमता बताया जाता है उनचालीस सौ साठ मेगावाट। यहाँ पर इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है उड़ीसा के राजा जय सिंह देव को खाली स्थान में अपने लोगों के द्वारा झारखंड के शासन के रूप में स्वीकार किया गया था। तो लगभग तेरहवीं शताब्दी में इसको स्वीकार किया गया था। यहाँ पर इसका आंसर बिल्कुल सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि खाली स्थान त्योहार शक्ति युवा व्यवस्था और यौन के देवता की पूजा है। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो आंसर आपका कर्मा भी हो सकता है, जावा भी हो सकता है, लेकिन उचित आंसर हमको जावा ही लग रहा है, क्योंकि आपका आंसर यहाँ पर क्या होगा आप कमेंट करके बताइएगा, लेकिन मेरे अनुसार से जावा परफेक्ट आंसर लग रहा है कि त्योहारों, शक्तियों, युवा अवस्था और यौन की देवता की पूजा के विषय जावा पर्व में देखने को मिलता है। अगला प्रश्न है कि झारखंड के कौन से जिले में भारत का तिरंगा झंडा फहराने हेतु दो सौ तिरानवे फीट ऊंचा या उच्चतम झंडा पोल है? तो आपको पता होगा कि सबसे उच्चतम झंडा पोल अभी जो है कहाँ, तो रांची में है। दो सौ तिरानवे फीट का ऊंचा झंडा फहराया गया था और कहाँ, तो पहाड़ी मंदिर पर। अगला प्रश्न है कि झारखंड का कुल भौगोलिक क्षेत्र लगभग कितना है? तो भौगोलिक क्षेत्र आपको याद होगा दोस्तों उन्यासी सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर। तो इस तरह से अगर देखें तो हेक्टेयर में देख रहे हैं तो यहाँ पर ऑप्शन बी बी सही होना चाहिए, उनचालीस सॉरी उन्यासी सत्तर लाख हेक्टेयर, उन्यासी सात सौ सत्तर याद रखिए, उन्यासी सात सौ चौदह ऐसे वर्ग किलोमीटर हेक्टेयर भी देख सकते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में क्रमशः झरिया, रानीगंज, तलचर और कोरबा कोयला क्षेत्र स्थित है?
तो आपको पता होगा कि झरिया कहाँ हो जाएगा आपका, झारखंड में हो जाएगा। तो इसी तरह से ऑप्शन अगर पकड़ें दोस्तों तो आपका आंसर तो साफ साफ पता चल रहा है कि बी हो जाएगा। इसके बाद देखिए तो दूसरा में रानीगंज कहाँ है, पश्चिम बंगाल में, और तलचर कहाँ है, उड़ीसा में है, और कोरबा कोयला खान छत्तीसगढ़ में है। तो इस तरह से बी आंसर यहाँ पर सटीक हो रहा है। अगला प्रश्न है कि 2016 तक झारखंड में किसे लाइन स्टोन खदान थे, कितने लाइन स्टोन खदान थे, किने दे रहा है दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा सुधारिए, किने कितने, तो यहाँ पर हो जाएगा बाईस, ट्वेंटी टू लाइन स्टोन खदान थे। अगला प्रश्न है कि झारखंड में कितने गंगा, झारखंड में किसने गंगा कायाकल्प हेतु ग्रामीण स्वच्छता पहलकदमी की थी? तो गंगा कायाकल्प हेतु ग्रामीण स्वच्छता के पहल अगर देखें झारखंड में तो उमा भारती के द्वारा की गई थी। यहाँ पर इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि Union Corporation of Indian Limited यानी UCIL खाली स्थान में निगमित किया गया था। तो कब किया गया था, निगमित किया गया था 1967 में। अगला प्रश्न है कि कार्तिक माह में अमावस्या के कृष्ण पक्ष के मनाया जाने वाला सबसे प्रसिद्ध त्यौहार कौन सा है? तो यहाँ पर ऑप्शन के अनुसार देखिए दोस्तों तो बंदना सही हो जाएगा। बंदना जो होता है पशु जानवर से संबंधित त्यौहार है। ये त्यौहार सात दिनों तक मनाया जाता है। पशु को घर को लिपा जाता है, उनको टीका दिया जाता है, सींग लगाया जाता है। उसमें देखें तो पशु घर में बोला जाता है उनको खाने के लिए विशेष रूप से गुड़ वगैरह, पुआ वगैरह पकवान भी दिया जाता है। तो इस तरह से संबंधित ये त्यौहार है जो सरहुल त्यौहार है और इस त्यौहार दोनों देखें तो एक ही टाइप का त्यौहार है। सरहुल नहीं दोस्तों, सोहराई। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी भाषा द्रविड़ परिवार की भाषाओं से अंतर्गत नहीं आती है? तो द्रविड़ परिवार भाषा के अंतर्गत भाषा नहीं आती है, कौन सा जगह? मुंडारी, क्योंकि मुंडारी भाषा है दोस्तों ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार के अंतर्गत आती है। बाकी कुरमाली पहाड़िया, सोरिया पहाड़िया और यहाँ पर उरांव, तो सोरिया पहाड़िया, माल पहाड़िया और उरांव वगैरह जो है भाषा, ये आपका हो जाएगा द्रविड़ परिवार भाषा के अंतर्गत आती है। इसको याद ही रखिएगा क्योंकि प्रश्न बार बार पूछा जाता है। द्रविड़ भाषा परिवार में दो ही तीन का नाम है और वही दोनों तीनों एग्जाम में बार बार रिपीट होते रहते हैं। अगला प्रश्न है कि झारखंड सरकार खिलाड़ियों को सरकारी नौकरियों में कितने प्रतिशत आरक्षण देती है? ये खिलाड़ियों को अगर देखे जाए तो दो प्रतिशत आरक्षण की बात कही गई है। यहाँ पर इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि रांची जिले का ताना भगत रैयत कृषि भूमि मरम्मत अधिनियम बिहार राजपत्र में कब प्रकाशित हुआ था? तो कहा जाता है दोस्तों कि बिहार राजपत्र में उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। अगला प्रश्न है कि 1830 से झारखंड एवं सीमावर्ती क्षेत्रों के आदिवासी भारत एवं खाली स्थान के विभिन्न भागों में चले गए।
तो यहाँ पर भारत में विभिन्न भागों में चले गए तो कहा जाता है कैरिबियन वगैरह के क्षेत्रों में चले गए। तो यहाँ पर इसका आंसर बी हो जाएगा। लास्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने अपनी जीवन सभी अपना जीवन सभी क्षेत्रों में संथाली साहित्य को समृद्ध करने हेतु समर्पित कर दिया है? तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों कि माझी रामदास टुडू। तो इसका आंसर यहाँ पर ये हो जाएगा। इस तरह से दोस्तों प्रश्नों का संग्रह था। कुछ भी त्रुटि होगा तो कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा, क्योंकि कोई भी आदमी किसी भी क्षेत्र में पारंगत नहीं हो सकता है, क्योंकि हम भी आप लोग के ही जैसा है, गलतियाँ हमसे भी होती है। तो होती है तो उसको कमेंट कीजिएगा, उसको कमेंट में जो गलती मेरे से होता है उसको सुधार के हम कमेंट में पिन आउट कर देते हैं, जो सबसे कमेंट में ऊपर दिखेगा, तो उसको सुधार के पढ़िएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जोहार झारखंड।